दिन नाविका जी, मैं मैं बड़ा शर्म के साथ ये चीज आपके दर्शकों को बोलना चाहता हूं कि आज बाबा राम रहीम या बाबा आसाराम को आज ही के दिन उत्तर प्रदेश के प्रशासन ने पेरोल दिया है, और वो कौन सा केस में जेल में बंद है? रेप केस में बंद है, वहां पे सजा भुगत रहे, और वही रेपिस्ट लोग को आज उत्तर प्रदेश का सरकार जो है कि पेरोल दे रही है। आप चले जाइए बिल्किस बानो का केस में, उसी का रेपिस्ट को भारतीय जनता पार्टी के नेता ने जाकर फूलों का माला चढ़ाया जब जेल से उन लोगों को छोड़ दिया गया सरकार द्वारा। अगर आप भूल जाते हो कि कर्नाटका में प्रज्वल रेवन्ना के साथ में क्या हुआ, किस तरह से ये इकोसिस्टम पूरा खड़े, खड़ा हो गया था प्रज्वल रेवन्ना को ये करने के लिए। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूं कलकत्ता का घटना, चाहे उत्तर प्रदेश का घटना, चाहे हम मेरा ये कन्नौज का घटना हो, चाहे आसिफा का घटना हो, चाहे मणिपुर में औरतों को नरसं अत्याचार का मामला हो, उसमें कोई भी राजनीतिक दल, कोई भी सभ्य समाज का आदमी इसको जो है कि समर्थन नहीं करती। लेकिन यहां सवाल उठता है कि हमको राजनीति करना है, राहुल गांधी ने क्यों ट्वीट नहीं किया, क्यों प्रियंका गांधी ने आवाज नहीं उठाई, क्यों लड़की हूं लड़ सकती हूं ये नहीं बोल रहा है। तो हमको कहीं ना कहीं जो है कि हमको करना है।
Kamruzzaman Chowdhury, अगर आपको मेरे सवाल उठाना बेहुदा लगता है तो मैं ये कहूंगी कि मुझे बेहुदा सवाल उठाने अच्छे लगते हैं और इस तरह के बेहुदा सवाल मैं रोज उठाऊंगी।
लेकिन आज मैं, मैं
मैं आपको क्लिपिंग भेजूंगी। जब बिल्किस बानो का ये पूरा कांड हुआ था तो मैंने बेहुदे सवाल तब भी उठाए थे। मैं कन्नौज पे भी उठाऊंगी, मैंने हाथरस पे भी उठाए थे, मैं कलकत्ता पर भी उठाऊंगी। आपको अगर बेहुदा लगता है तो जरूर लगे, मुझे ये बेहुदा नहीं लगता। और अगर बेहुदा के कैप्शन से आप इसे समझते हैं तो आपको जितना बेहुदा कहना है इसे आप कहें। मैं ये सवाल उठाऊंगी, मैं सवाल पूछूंगी, क्योंकि आज आपकी नेत्री अपील कर रही है, आगे पीछे वो रेजिग्नेशन मांगती है।
जाहिर बात है, आप एक पत्रकार हो नाविका,
मैं ये बेहुदा सवाल उठाऊंगी, मुझे डर नहीं लगता, क्योंकि महिलाओं के साथ अगर आप पॉलिटिक्स करेंगे तो मैं सवाल उठाऊंगी। Kamruzzaman Chowdhury, मैं बेहुदा सवाल इस रेप पर उठाऊंगी, रोक सके तो रोक ले, लेकिन बेहुदा सवालों के जवाब देना भी एक राजनीतिक दल का कर्तव्य होता है, फर्ज होता है। आपके पास सवालों के जवाब नहीं है तो जवाबों को अपने पास रखिए, सवालों को बेहुदा कहने दीजिए, कुछ कोई फर्क नहीं पड़ता।
मैं जवाब दूं?
शहजाद पूनावाला, बेहुदा सवाल का कोई बेहुदा जवाब हो।
आ, अब मैं इनका बेहुदापन दिखाता हूं एग्जाम्पल के साथ, और इन्हीं के एग्जाम्पल के साथ दिखाऊंगा। उन्होंने अभी आसिफा अर्थात कठुआ के केस का जिक्र किया। कठुआ के केस में, और आप चेक करवा लेना वरना अगर झूठ बोल रहा हूं तो मुझ पर कार्रवाई करना। कठुआ के केस में लाल सिंह ने कठुआ के रेपिस्ट का साथ दिया, हमने उसको मंत्री पद से हटाया। उस व्यक्ति को पता है टिकट किसने दिया चुनाव लड़ने के लिए? ये देखिए नाविका जी, आपके शो पर खुलासा कर रहा हूं, प्रियंका वाड्रा ने। जिस व्यक्ति के खिलाफ Congress पार्टी ने मोर्चा उठाया था, भाजपा ने उन पर कार्रवाई की और इन्होंने उसको बुलाकर प्रियंका वाड्रा ने टिकट दिया। और यही दोहरे मापदंड है।
अरे भाई, आज जिस तिरंगा यात्रा का बात कर रहे हो, तिरंगा यात्रा में निकाले थे कि नहीं Kathua में?
हाँ, एक सेकंड बीच में मत बोलिए प्लीज। कमरुजमा जी, Kamruzzaman ji do not interrupt, Kamruzzaman ji do not interrupt.
Kathua में तिरंगा यात्रा बेहुदा ये सब
Navika, मैं इंटरप्शन नहीं चाहता हूं, मैंने बात नहीं, Navika please don't make me interrupt,
आप अपनी बात, आप अपनी बात
दिखाते
please interrupt मत
कहिए, आप
रहते हो,
करवाइए प्लीज, मुझे
आप
बनाओ ना, ये तुम्हारा डीएनए में हो सकता है, लेकिन हमारा नहीं है।
अपनी बात करने दीजिए। दोनों के बीच का अंतर मुझे समझाने दीजिए अब पूरे उदाहरण के साथ, और मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरी बात आने दीजिए।
उदाहरण क्या चीज है?
भारतीय जनता पार्टी पर जब भी कोई आरोप लगता है, चाहे वो हाथरस हो, चाहे वो उन्नाव हो, चाहे वो बृजभूषण हो, उस पर कार्रवाई होती है और कोई बेशर्मी वाला ऐसा बयान उस बलात्कारी के पक्ष में नहीं देता है।
उदाहरण इसीलिए बोलता हूं तो बेहुदा उदाहरण दे रहे हो। प्रधानमंत्री चुप्पी साधे हुए हैं मणिपुर पे। मणिपुर में जो हरकत हुआ है उसको प्रधानमंत्री आवाज नहीं उठाते, ये बेहुदा सवाल क्यों नहीं पूछा जाता उनसे?
जो हाथरस में हुआ उसको भी कार्रवाई हुई, उन्नाव में हुआ उस पर भी कार्रवाई हुई, परंतु यहां पर देखिए मोहित खान के समय पर ये पॉक्सो एक्ट में वो अंदर है, परंतु क्या कहा जा रहा है, बेटी का नार्को टेस्ट कराओ।
क्यों क्यों नहीं उठाया जाता जब वहां पे ब्रिज बेहुदा सवाल नहीं पूछोगे?
संदेश खाली में कहा जा रहा है कि महिलाओं ने पैसे लेकर आरोप लगाए, उनकी चमड़ी गोरी थी तो उन पर रेप का आरोप, वो रेप का आरोप कैसे लगा सकते हैं? शाहजहां की पैरवी सुप्रीम कोर्ट तक करने गए, सुप्रीम कोर्ट ने कहा क्यों आप डिफेंड करते हो। आज के मामले में हाईकोर्ट ने कहा कि प्रिंसिपल की वकालत सरकार क्यों कर रही है, इसको हटाते क्यों नहीं हो। आप देखिए कि उत्तर दिनाजपुर में जब ताजमुल ने बीटिंग की थी महिला की, तो महिला के खिलाफ कैरेक्टरलेस है वो विधायक ने कहा, परंतु ताजमुल पर कार्रवाई नहीं
सवाल बे,
नाविका जी, नाविका जी,
करने को तैयार थे।
बेहुदा,
यही दोनों के अंतर है।
आप मेरे को गलत समझ रही है।
बेहुदा सवालों की एक और किश्त।
मैंने मैंने आपका सवाल या आपका पत्रकारिता पे सवाल नहीं पूछा।
और डॉक्टर अजीज खान, अजीज खान साहब, मैं चाहती हूं, मैं चाहती हूं कि आप कन्नौज के लोगों की ये बातें सुनें। मेरे सवाल बेहुदा हो सकते हैं, शायद कन्नौज में रहने वालों को आप बेहुदा नहीं मानेंगे। सुनिए क्या कह रहे हैं
डिम्पल जी के पांच साल के कार्यकाल में उनके प्रतिनिधि रहे और जो समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष ने लेटर दिया है, ये महा झूठ दिया है, इससे पूरी जनता देखेगी कि समाजवादी पार्टी कितना झूठ बोल रही है।
गुंडागर्दी जहाँ करते थे।
गुंडागर्दी करते थे। किस तरह की गुंडागर्दी रहती थी?
अरे इधर रखो उनकी बड़ा उनको बोलबाला रहा, बहुत ज़्यादा बोलबाला रहा है, उनके बिना कोई काम नहीं होता।
हाँ, बोलबाला था। अच्छा।
सूख था, एक पावर होती थी, उनके आगे एक प्रमुख जी बोला जाता था, कोई बोलता नहीं था। कहीं गाड़ी वाड़ी पकड़ जाए तो सिर्फ इतना बोल दीजिए प्रमुख जी से बात कराएं तो गाड़ी छूट जाती थी।
प्रमुख जी, प्रमुख जी, ये नवाब जी के बारे में बोल रही हूं, जिसे आप कह रहे हैं कि यादव होने की वजह से जोड़ा जा रहा है समाजवादी पार्टी से। ये जनता कह रही है, मैं तो नहीं कह रही। अब जनता बेहुदा है क्या? अजीज खान साहब, सवाल सिर्फ इतना है, मैं मैं किसी राजनीतिक दल को या किसी नेता को नीचा नहीं दिखाना चाहती, पर यह सवाल तो लाजमी है कि ऐसे मामलों में चुप्पी क्यों होती है, सिलेक्टिव आउटरीच क्यों होता है?
देखिए नाविका जी, मैंने पहले ही मैं, अब सुनिए ना, अब प्लीज आपका सवाल, आपका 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 सवाल आपका सवाल आ गया, अब मुझे बोलने दें। देखिए, दो तीन सवालों का जवाब बड़ा अहम है। मैंने पहले भी स्पष्ट कर दिया कि समाजवादी पार्टी में पहले nawab singh थे और कोई भी शख्स अगर था, यह जरूरी नहीं है कि वो आज भी हो। लोग पार्टियां बदलते हैं, आते हैं और जाते हैं। आज मौके पे वो किस पार्टी में है, यह अहम सवाल है, पहली बात। दूसरी बात, अभी शहजाद पूनावाला ने कहा 25 जुलाई को माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav जी ने उनकी मां के डेथ पर शोक लेटर भेजा था। शोक लेटर का मतलब यह नहीं होता है, शोक पत्र जो होता है वो तो
मैं ट्वीट,
अजीज खान साहब,
बीजेपी की नेता अगर
ट्वीट की बात कर रहा हूं,
अजीज खान साहब, या तो मेरी आंखें भी बेहुदा हो गई हैं।
उनके साथ कोई दुर्घटना हो जाए, उनके घर में कोई अनहोनी हो, सुनिए मेरी बात, अरे भाई,
ये तस्वीरें, ये तस्वीरें पोस्टर्स में लगी हुई हैं वहीं
अरे भाई अब आप सुनेंगे नहीं भाई,
रैली में थे।
कन्नौज में, जहां एक दिन पहले, यानी कि ये रक्षाबंधन की शुभकामनाएं, रक्षाबंधन तो अभी आना है 19 तारीख को, रक्षाबंधन की शुभकामनाएं दे रहे हैं नवाब यादव और अखिलेश जी के साथ फोटो है, इतना बड़ा पोस्टर है और मैं बेहुदा हूं, मुझे नहीं पता क्या हो रहा है।
नाविका जी लोगों को मौका दे रही हैं, मुझे बोलने नहीं दे रही, ये तरीका नहीं ठीक है। ये क्या तरीका है भाई?
अजीज खान साहब, भैया थोड़ा सा सोच के आपकी शान, आपकी शान में गुस्ताखी ना कर बैठूं।
अब मैं कह रहा हूं, अब आप देखिए, जब आप सुनना ही नहीं चाहेंगी, आप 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 सच को दिखाना नहीं चाहेंगी, सुनना नहीं चाहेंगी, सच को दिखाना नहीं चाहेंगी, तो मैं क्या बात करूं?
नहीं, सो आप देखना ही नहीं चाहेंगे, आप देखना ही नहीं चाहेंगे, आप देखना ही नहीं चाहेंगे तो मैं क्या करूं? सबूत आपके सामने है।
मैं कह रहा हूं, नहीं सुनिए नाविका जी, मेरी बात सुनिए, आप मेरी बात सुनिए।
एक बात
वो समाजवादी पार्टी का आप कह रही नेता है, हम कह रहे हैं उसको सख्त से सख्त सजा दीजिए, वो अपराधी है, नेता नहीं है।
चलिए, मान तो गए।
वो एक वो वो बलात्कारी है, वो गंदा इंसान है। समाज आखिर बीजेपी क्यों राजनीति कर रही है उस पर? जब समाजवादी पार्टी कह रही है कि वो हमारा मेंबर नहीं है, उसको सख्त, वो उसने अपराध किया है।
ये बात आपने सही कही, ये बात आपने सौ फीसदी सही कही, आप मान तो गए, आप, आप तो मान गए कि वो अब समाजवादी पार्टी में है।
सुनिए मेरी बात, उसने अपराध किया है।
अब आप
अरे क्या बात कर रही है
देखिए,
राजनीति क्यों कर रहे हैं? शहजाद पूनावाला जवाब दीजिए।
हम राजनीति कर रहे हैं।
भाई, आप सुनना नहीं, आप सुनना ही नहीं चाह रही।
एक सेकंड, आपने अजीज खान साहब, आपने सवाल पूछा, अजीज खान साहब आपने सवाल पूछा, नाविका समय दीजिए ताकि मेरी बात
आप अपराधी को सजा देने के बजाय, अपराधी को बीजेपी सजा देने के बजाय वो राजनीति
मैं, मैं
सुनाई दे।
कर रही है।
आ रही हूं।
आप।